अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह का बड़ा शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आपको जैसे कि पता है, मैं ट्रैवल करके टर्की आ गया हूँ, तो आजकल मैं टर्की में हूँ, ठीक है। तो आपको काफ़ी लोग दोस्त मुझे मैसेज करते हैं कि हम नया वीज़ा लेके जब टर्की आ जाएंगे तो हमारी टीआरसी बन जाएगी, ठीक है। और वीज़े के मुतल्लिक और टीआरसी के मुतल्लिक आज वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये हमारे हमजा भाई हैं, ये गुजरात से हैं, इनसे आज बात करेंगे। हमजा भाई कैसे हैं?
अल्लाह का शुक्र आपने।
अच्छा हमजा भाई, जब आपने पाकिस्तान से वीज़ा लिया था तो कितना खर्चा आ गया था आपका?
जी।
जो
इमरान भाई मेरा टोटली तकरीबन सवा पाँच लाख रुपया खर्चा आ गया विद टिकट।
आपने खुद वीज़ा अप्लाई किया था या एजेंट से?
नहीं, एजेंट के थ्रू।
डन बेस पे?
हाँ जी।
ठीक हो गया, यानी कि डन बेस पे आपने वीज़ा जो लिया था उस पर सवा लाख सवा पाँच लाख आपका खर्चा आ गया था, ठीक है।
हाँ जी।
फिर आप जब वीज़ा लिया, आप ट्रैवल करके टर्की आ गए, ठीक है।
हाँ जी।
टर्की आने के बाद फिर आपने टीआरसी जमा करवाई, तो आपका जो टीआरसी पे खर्चा आया वो कितना आया?
हाँ जी। वो पाँच हज़ार लीरा।
पाँच हजार लीरा।
हाँ जी।
तो दोस्तों ये देख ले, ये फाइल है भाई की, ठीक है, मैं आपको दिखाता भी हूँ। ये इनकी पिक्चरें हैं, ठीक है, और ये इन्होंने फाइल बनवाई थी। और जब इन्होंने वीज़ा लिया, सवा पाँच लाख रुपए का वीज़ा उधर जो एजेंट से लिया, ठीक है, वो टिकट सारा कुछ उसमें ऐड था, ठीक है, साढ़े सवा पाँच लाख में वो भाई टर्की आ गए। टर्की आ गए, फिर इन्होंने टीआरसी अप्लाई की, ठीक है। टीआरसी अप्लाई जब की, ठीक है, तो इनके पास जो लोग थे, कहते थे एजेंट होते हैं, यहाँ भी एजेंट माफिया, वो कहते हैं जी टीआरसी बन जाती है, ठीक है, मुश्किल ही हम ऐसे कर देंगे ऐसे कर देंगे, ठीक है। फजूल में टीआरसी हालांकि नहीं बन रही, जो लोग प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं उनकी टीआरसी बन रही है, ठीक है, या कोई पर्पस जिनका अच्छा है उनकी बन रही है, या जो गुची अदारे की उनकी एमिग्रेशन की रिक्वायरमेंट पूरी कर दे उनकी बन रही है। तो ये भाई इनको कोई समझाने वाला नहीं था, इस इन्होंने उन एजेंट की बात मानी और जो है ना टीआरसी अप्लाई कर दी। तकरीबन अपना सत्तर साठ सत्तर हज़ार का नुकसान किया, ठीक है। उसमें इन्होंने टर्किश जो टैक्स की फीस होती है, इंश्योरेंस होती है एक साल की, काफ़ी ज़्यादा पैसे लगाए, ठीक है। और वो जो एजेंट था उन्होंने उसने अपना उल्लू सीधा किया और पाँच छः हज़ार लीरा इनसे ले लिया और इनकी अप्लाई करा दी। जब ये गुची अदारे में गए, अब हमजा भाई जब आप गुची अदारे में गए तो, तो फिर उन्होंने क्या कहा था आपसे?
उन्होंने इमरान भाई <clears throat> ये तीन ऑप्शन दिए थे, ठीक है ना, यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये चीज़ है, ये तुर्की में लिखा हुआ है।
सही हो गया, ठीक हो गया,
तो उन्होंने बोला कि ये फिल करवा के लाओ, और ये चीज़ें मुझे एजेंट ने नहीं बताई थी।
सही हो गया, ठीक हो गया।
ये काम उसी का था लेकिन उसने ये नहीं किया था, जिसकी वजह से ये
अच्छा दोस्तों, ये आपको मैं बताता हूँ उन्होंने क्या लिखा है। ये उन्होंने रिक्वायर्ड किया है कि आपके पास जो है ना तीन या छः महीने की बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए पाकिस्तानी, और तीन महीने की सैलरी स्लिप होनी चाहिए। और ये चीज़ें भाई से रिक्वायर्ड की थी, लेकिन ये इमिग्रेशन की मर्जी होती है, वो आपसे कुछ भी रिक्वायरमेंट जो कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन भाई से उन्होंने की थी तीन महीने की पाकिस्तानी सैलरी स्लिप और छः महीने की बैंक स्टेटमेंट, ठीक है। ये बाकायदा लिखा भी है, मैं आपको दिखाता हूँ।
ये देखें, ये अदारा लगाया हुआ है उन्होंने, ठीक है। ये उन्होंने टिक किया था। आ, इनसे ये, इनसे बल्कि सिंपल सी रिक्वायरमेंट थी, ये इतनी टफ नहीं होती, बंदा आ, कर लेता है अरेंज, लेकिन ये इन्होंने डन बेस पे वीज़ा लगवाया हुआ था, तो इनके इनसे अरेंज नहीं हो सकी, ठीक है। और एजेंट ने जो है ना वो फाइल शाइल तो रेडी कर दी, लेकिन उसमें डॉक्यूमेंट्स पूरे भी नहीं थे। चले खैर, गुची अदारे ने फिर इनसे रिक्वायरमेंट मांगी, इनसे पूरी नहीं हुई, तो इनकी जो है ना टीआरसी जो है ना वो फाइल जमा नहीं हुई। तो जो नए दोस्त आते हैं, ठीक है, उनसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने टीआरसी अप्लाई करनी है, ठीक है, अपनी किस्मत आजमानी है, तो वहां से पाकिस्तान से छः महीने की बैंक स्टेटमेंट और तीन माह की सैलरी स्लिप या अपने कोई डॉक्यूमेंट्स, बिजनेस के डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। तो ये चीज़ें, ये गुची अदारा जो होता है ना, इनका पुलिस एमिग्रेशन उस पर डिपेंड करता है वो आपसे रिक्वायर क्या करते हैं, ठीक है। भाई से ये रिक्वायर की थी तीन महीने की सैलरी स्लिप और छः महीने का यानी कि बैंक स्टेटमेंट, ठीक है, ये की थी। वो तरह तरह की करते हैं। ये देखें, ये बड़ा हुआ है जो ना सारा पेज, ये रिक्वायरमेंट है, वो किसी पे भी टिक लगा के ना वो आपसे यानी कि रिक्वायर कर सकते हैं। तो जो नई टीआरसी लेना काफ़ी मुश्किल है, ठीक है, नई बन रही, जो जिनकी बनी हुई है रीन्यू हो रही है, ठीक है, रीन्यू हो रही है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि मैंने भी आके अपनी टीआरसी रीन्यू करवाई है, तो क्या मुझे रिस्पॉन्स मिला, मैं सारी आपसे डिटेल शेयर करूंगा। तो देखिए, हमजा भाई ने पाकिस्तान से भी तकरीबन पाँच सवा पाँच लाख ये खर्चा जो एजेंट को दिया है। उसके बाद जब इन्होंने एयरपोर्ट पे आए, अपने कपड़े शपड़े तैयारी श्यारी तकरीबन छः लाख के करीब चले गए, ठीक है। टर्की आए छः लाख लगाया, उसके बाद सत्तर अस्सी हज़ार जो है ना टीआरसी पे खर्चा किया, ठीक है, यानी कि कह लें छः से सात लाख रुपया इन्होंने लगाया, लेकिन इनको टीआरसी फिर भी नहीं मिली। तो दोस्तों, अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप टर्की आ गए, आपको कोई कह रहा है कि टीआरसी बड़ी आसानी से मिल जाएगी, तो ये झूठ है, ठीक है। टीआरसी इतनी आसानी से नहीं मिलती। अगर उनकी रिक्वायरमेंट आप पूरी कर दें तो फिर आपको मिल सकती है, ठीक है। फिर भी वो तकरीबन कह लें कि फिफ्टी फिफ्टी चांस है, ये कुछ कह नहीं सकते, लेकिन नए लोगों को वो टीआरसी नहीं दे रहे, ठीक है। तो कोई भी आपका कमेंट हो, कोई सवाल आपने पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। भाई की ये स्टोरी है, सवा पाँच लाख का वीज़ा लिया पाकिस्तान से, इधर आए, इधर तकरीबन सत्तर अस्सी हज़ार जो है ना इनका लगा, तो टीआरसी नहीं बनी। अब ये अनलीगली रह रहे हैं, ठीक है। तो जब ये पाकिस्तान जाएंगे, तकरीबन दो तीन महीने हो गए इन्हों, जब ये पाकिस्तान वापस जाएंगे तो या तो ये डिपोर्ट होंगे, डिपोर्ट होके जाएंगे, तो या फिर जो है ना ये एयरपोर्ट पे जुर्माना अदा करके जाएंगे, ठीक है। ये दो चीज़ें हैं। अगर जुर्माना पे करके जाएंगे तो आउट की स्टैंप इनकी लग जाएगी, अगर डिपोर्ट होके जाएंगे तो फिर पाकिस्तान, जब बंदा डिपोर्ट होता है टर्की से तो जो पाकिस्तान एमिग्रेशन है वो दो साल या ढाई साल के लिए बैन कर देती है आपको, आप किसी और कंट्री नहीं जा सकते, ठीक है। तो ये दोस्तों, जब भी आप किसी भी मुल्क जाएं पहले इंफॉर्मेशन लें, आपके पास कोई बंदा अच्छा हो जो आपको अच्छी इंफॉर्मेशन दे, उसके बाद फैसला करें, जल्दबाजी ना करें। इंसान जब भी जल्दबाजी करता है ना तो हमेशा उसका नुकसान ही होता है। तो हमने भी काफ़ी ऐसे काम किए, जल्दबाजी में नुकसान किए हैं, ठीक है। तो आप जल्दबाजी ना करें, अपना पूरा जो है ना होमवर्क करके तो फिर जो है ना रिस्क लें, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बात की आपको समझ आई होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।